हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Dharm gyan ka marg में। आज हम बात करेंगे 18 सितंबर साल 2024 का दूसरा चंद्र ग्रहण कब और कहां भारत में कितने बजे दिखेगा, गर्भवती महिलाएं रहे सावधान, ग्रहण के दौरान क्या करें क्या ना करें, सभी महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। आज हम इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं कि साल 2024 के दूसरे चंद्र ग्रहण की तिथि, ग्रहण भारत में दिखेगा या नहीं, ग्रहण कितने बजे से लगेगा, ग्रहण कहां-कहां दिखेगा, सूतक काल का समय और ग्रहण काल के दौरान क्या करें क्या ना करें, सभी महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। वीडियो को अंत तक लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे आप लोगों को सारी जानकारी समझ में आ जाए। यदि जानकारी पसंद आए तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर साथ ही साथ घंटी को जरूर दबाइएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय भोलेनाथ जरूर लिखिएगा, इनकी कृपा पाने के लिए। दोस्तों, साल 2024 का दूसरा चंद्र ग्रहण जल्द ही लगने वाला है। ज्योतिष के अनुसार जब चंद्रमा सूर्य के बीच में पृथ्वी आ जाती है तब चंद्र ग्रहण लगता है। वहीं पुराणों की माने तो जब राहु चंद्रमा को ग्रसित करते हैं तब चंद्र ग्रहण का संयोग बनता है। सितंबर माह में लगने वाला यह ग्रहण 18 सितंबर को भाद्रपद पूर्णिमा के दिन लगेगा। यह आंशिक चंद्र ग्रहण होगा। चलिए जानते हैं भाद्रपद पूर्णिमा के दिन लगने जा रहे हैं साल के दूसरे चंद्र ग्रहण की तिथि, भारत में ग्रहण दिखेगा या नहीं, ग्रहण कितने बजे से प्रारंभ होगा, ग्रहण कहां-कहां दिखाई देगा, सूतक काल का समय और ग्रहण काल के दौरान क्या करें क्या ना करें, सभी बातें आप लोग वीडियो में बने रहिए। दोस्तों, साल का दूसरा चंद्र ग्रहण 18 सितंबर दिन बुधवार को भाद्रपद पूर्णिमा पर लगेगा। भारतीय समय के अनुसार ग्रहण 18 सितंबर की सुबह छः बजकर ग्यारह मिनट पर लगेगा, जो सुबह के दस बजकर सत्रह मिनट पर समाप्त होगा। ग्रहण की कुल अवधि 4 घंटे 6 मिनट की होगी। चंद्र ग्रहण का परम ग्रास सुबह के आठ बजकर चौदह मिनट पर होगा। चंद्र ग्रहण का सूतक 9 घंटे पहले लगता है। ज्योतिष के अनुसार 18 सितंबर को लगने वाले चंद्र ग्रहण आंशिक चंद्र ग्रहण है। ग्रहण के दौरान धर्म कर्म के कार्य नहीं किए जाते हैं।
चूँकि यह चंद्र ग्रहण भारत में नज़र नहीं आएगा, इसलिए सूतक भी मान्य नहीं होगा। तो जितने भी भारत के लोग हैं, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप लोग जैसे हैं वैसे रहें, भारत में यह ग्रहण दिखने वाला नहीं है। ज्योतिष के अनुसार साल 2024 का यह दूसरा और आखिरी चंद्र ग्रहण यूरोप, एशिया के ज़्यादातर हिस्सों, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, प्रशांत, हिंद महासागर, आर्कटिक सीमित क्षेत्रों में दिखाई देगा। यह ग्रहण भारत में नज़र नहीं आएगा, लेकिन मुंबई समेत कुछ पश्चिमी हिस्सों में दिखाई दे सकता है। शास्त्रों के अनुसार ग्रहण का सूतक काल लगने के बाद इष्ट देवी देवताओं और सूर्य मंत्रों का जाप करना चाहिए। ग्रहण के सूतक लगने के बाद पूजा स्थल को किसी पर्दे से ढक देना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार ग्रहण लगने से पहले खाने पीने की चीज़ों में तुलसी के पत्ते डालकर रखने चाहिए। ग्रहण काल के दौरान किसी भी मंदिर में प्रवेश करने की अनुमति नहीं होती है। ग्रहण के सूतक काल लगने के बाद घर में न तो भोजन पकाना चाहिए और ना ही उसे ग्रहण करना चाहिए। हालाँकि शास्त्रों में बीमार, बूढ़े और बच्चों को इसकी छूट दी जाती है। ग्रहण समाप्त होने के बाद घर में गंगा जल का छिड़काव, पूरे घर को शुद्ध करना शुभ होता है। तो ग्रहण के बाद आप लोग गंगा जल का छिड़काव कर अपने घर को शुद्ध जरूर करें। ग्रहण समाप्त होने पर स्नान एवं दान करना शुभ माना गया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ग्रहण के दौरान वातावरण में नकारात्मक शक्तियाँ प्रभावी रहती है, इसलिए गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण की छाया से बचना चाहिए। ग्रहण को खुली आंखों से कभी नहीं देखना चाहिए। तो गर्भवती महिलाएं ज़्यादा करके सावधान रहें। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को कुछ भी नहीं काटना चाहिए, जैसे कि सब्जी वगैरह। इन सभी बातों पर ध्यान रखना चाहिए, वरना बच्चे को नुकसान हो सकता है। उम्मीद करती हूँ कि यह जानकारी आप लोगों को पसंद आएगी। यदि जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।